खरे ग्रिष्णा तो आज हम जानते हैं Srimand Habatam का क्या मेहत्म है क्यों? क्योंकि भद्रपूर्णी मा आने वाली है और Srimand Habatam वितरन करने का बहुत बढ़ी महिमा है तो पहले जानते है Srimand Habatam क्या है? सर्ववेद इतिहासादाम सारं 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 समद्रितम ब्याजदिर जी शीमत भागवतम में ही लिखते हैं कि सभी वेद शास्त्रों का ये सार है और ये सार है और सार ग्रहन करने से हम अपने जीवन के लक्ष को जान सकते हैं नदी नाम यथा गंगा पुराणा नम इदम तथा वैष्णवा नम यथा शंभू और देवा नम अच्छुत यथा सभी देवताओं में स्रेष्ट विष्णु है नदियों में स्रेष्ट गंगा है वैष्णु में स्रेष्ट श्यूजी है उसी प्रकार सभी शास्त्रों में स सबसे स्रेष्ट अमल पुरान है वो है श्रीमद भागवतम और क्रिश्ण स्वधाम उपगते धर्म जाना दिविसह कलव नश्ट दिशम एशब पुरान आरका अदुन हो दिता है भगवान क्रिश्ण जब अपने लीलाओं को समाप्त करते हैं अश्रीमद भागवतम दिशा दिखाती हैं सभी संसारी लोगों के लिए धर्म क्या है जीवन का लक्ष कैसे प्राप्त कर रहा है कैसे इस संसार में सुखी नहीं सकते हैं और अपने जीवन के लक्ष को प्राप्ति के बाद भी परंगती और भगवत प्राप्ति कर सकते हैं इसलिए श्रीमत भागवतам पढ़ना अनिवार हैं इसे कोई संधे नहीं स्वयर अबि परिवार के साथ पढ़ना और साथ साथ में अनेक लोगों को इसके बारमें बताना भी प्रचार भी करना, श्रीमत भागवतम का प्रचार करने की भी बहुत बड़ी महिमा है, इसलिए श्रीमत भागवतम की बारवे सन्ध में, तेरावे अध्याय में, और तेरावे स्लोक उस वेक्ति को परमगती प्राप्त होती है भगवान का प्राप्त होता है जिस वेक्ति श्रीमत भागवतम का दान करता है यहां पर लिखा है तोर नमाज याने पुर्णीमा में भद्र पुर्णीमा के समय जो श्रीमत भागवतम को हेमल स्वासन याने सुनेरे स्वासन में रखके दान करता है उसको परमगती वैकूंट की प्राप्ति होते श्रीफ श्रीमत भागवतम देने से किसी को इसलिए ऐसा आपका हमको पूरी तरह लाव उठाना चीए ऐसा आउसर का पूरी तरह लाव उठाना चीए इसलिए मैं चाहता हूं कि सभी भक्तों जो सनातन धर्व्यानुएं आई है उस्रीमत भागवतम बोले आगर आपके पास नहीं है तो प्लीज आप उसको ले लीजिए और पढ़ कर सकते हैं हरे खिश्णा